बहुत सारे लोग पूछते हैं हमसे व्हाट्सएप पर मैसेज करके कि सर IBS में constipation इतनी ज़्यादा समस्या क्यों करता है और इसमें रिलीफ पाने के लिए हम क्या कर सकते हैं और इसका मुकम्मल इलाज कैसे होगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है फराज और आप देख रहे हैं हमारा official YouTube channel Advil Expert. Channel को प्लीज सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते तो मुझे थोड़ा मोटिवेशन में थोड़ी इशू आती है। तो गुजारिश करता हूं कि सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और जरूरतमंद तक इसको जरूर पहुंचाइए, व्हाट्सएप के थ्रू, फेसबुक के थ्रू, मुझे नहीं पता कैसे, लेकिन आप उन तक इस वीडियो को जरूर पहुंचाइए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मसल्स जब खिंच जाती है, बिल्कुल जब आप बहुत ज्यादा हाइपर होकर कोई भी आपकी लाइफ स्टाइल की एक्टिविटीज होती हैं, जिम हाइपर होकर अचानक से भारी सामान उठा लिया, हाइपर होकर आप बाइक की किके मार रहे हो, हाइपर होकर आप तैयारियां कर रहे हो, पुलिस की हो गई, फौजी की हो गई, बहुत सारे ऐसे भी मरीज हैं जो कि पुलिस और फौजी से रिलेटेड भी हैं, क्योंकि ये लोग तैयारी करते रहते हैं और इनके पेट में कब ये प्रॉब्लम हो जाती है इनको पता नहीं लगता। तो इस, इस तरीके से जिनकी एक तरीके से जिनकी हाइपर वाली एक्टिविटीज होती है उनके लाइफ स्टाइल में, उन्हीं को इस चीज की समस्या ज्यादा होती है। जो लोग भारी सामान उठा लेते हैं, जो लोग कूद फांद करते हैं एक छत से दूसरे छत, या छत से नीचे कूदना, छत से खेत में कूदना, या फिर खेत में एक तरीके से हल वगैरह हाइपर होकर चलाना, फरुआ लोग बोलते हैं देहाती लैंग्वेज में, उसका इस्तेमाल बहुत बुरी तरीके से करना, हाइपर होकर सारा काम करना, भारी सामान उठाना, बोरे बोरे कट्टे कट्टे अपने ऊपर लाद कर लेके जाना, ऐसे बहुत सारे मरीज हैं जिनको ये समस्या हो जाती है। बहुत सारे लोग तो ऐसे भी आते हैं जो बताते हैं कि सर आ, मैं, मुझे तो नहीं याद सर कि मैंने क्या किया जिससे मुझे ये प्रॉब्लम है। तो ये प्रॉब्लम कभी-कभी अचानक से हो जाती है, आप कुछ भी काम किए उलट पुलट भी लोग करते रहते हैं, तो उसके थ्रू भी ऐसा हो जाता है। बहुत सारे मरीजों में ऐसा देखा गया है कि उन्होंने तुरंत एक रॉन्ग एक्टिविटीज करी जिसके थ्रू ये अचानक से उनके पेट में ब्लोटिंग, गैस बनने लगा, पेट फूलने की शिकायत होने लगी और अगले दिन उनका मोशन आना ही बंद हो गया। तो ये चीजें ऐसी अचानक से शुरू होती हैं और वो बस वहीं से डॉक्टरों का सिलसिला शुरू कर देते हैं और ये समस्या उनकी लगातार साल दर साल बढ़ती जाती है, पांच साल, दस साल और बीस साल में कन्वर्ट हो जाती है, क्योंकि वो नॉर्मल से डॉक्टर से मिलते रहते हैं, जो कि मेन प्रॉब्लम उनकी मसल्स की होती है और वो इधर उधर टहलते रहते हैं, जिनको डॉक्टर ने इरिटेबल बाउल सिंड्रोम मतलब IBS का नाम दिया है, IBSC मतलब इरिटेबल बाउल सिंड्रोम constipation. उसमें समस्या ऐसी होती है जो आपके आंतें होती हैं, जो आपकी एक तरीके से पाइप जिस तरीके से होती है सेम उसी तरीके से आपका इंटेस्टाइन होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन। ये समस्या स्मॉल इंटेस्टाइन में बहुत सारे लोगों को देखने को मिलती है, बहुत सारे लोगों को आ, मतलब बड़ी आंत में, लार्ज इंटेस्टाइन में देखने को मिलती है। तो जब ये स्मॉल इंटेस्टाइन में जब ये समस्या क्रिएट होती है ना, तो दोस्तों आपको दिन में दो तीन बार मोशन जाने को आप देख सकते हैं। लेकिन जब ये लार्ज इंटेस्टाइन में ये प्रॉब्लम शुरू होती है तब आपको क्रोनिक constipation की समस्या हो जाती है। तो इसमें बहुत सारे लोग नहीं समझ पाते हैं और इसमें मेन चीज समझने की जरूरत भी नहीं होती, क्योंकि अगर वो इतना ज्यादा माइंड अपना उस पर लगा देंगे ना तो वो स्ट्रेस का शिकार हो जाते हैं, वहीं से anxiety और depression में प्रॉब्लम मतलब जैसे बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है और वो इन सारे खराब डिसऑर्डर के शिकार हो जाते हैं। तो ये सारी की सारी प्रॉब्लम इसी की वजह से होती है। तो इसमें लोगों को करना क्या होता है कि इन्हें फाइबर वाली चीजें ज्यादा इंटेक करनी चाहिए, इन्हें रात में बहुत सारे ड्राई फ्रूट भिगो कर रख देना चाहिए और सुबह खाली पेट ही जैसे ही सो के उठते हैं बासी मुंह एक तरीके से सारे जैसे कि हो गए आपके बादाम हो गए, काजू हो गए, बादाम के सारे छिलके आप हटा दो, और भी बहुत सारे इसमें आप किशमिश का इस्तेमाल कर सकते हैं, अंजीर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारे ड्राई फ्रूट्स आप रात में भिगो और सुबह उठकर इसको खाली पेट ही खाओ। ये इन सारी चीजों में काफी अच्छी मात्रा में मिनरल्स विटामिन्स होते हैं, फाइबर काफी अच्छा ज्यादा मतलब काफी ज्यादा क्वांटिटी में देखने को मिलता है, जिससे आपकी बॉडी को काफी ज्यादा हेल्प मिलती है आपके बॉडी ग्रोथ में। प्लस आप अपने डाइट में फल का सलाद खा सकते हैं। सुबह का टाइम आप डेली एक सेब खाइए खाली पेट, आप अनार का इस्तेमाल करिए, आप संतरे का इस्तेमाल करिए। अगर constipation है तो केले का इस्तेमाल मत करिए, क्योंकि ये सारा सारा दिन आपके पेट में पड़ा रहता है और ये जल्दी से डाइजेस्ट होने वाला फ्रूट नहीं है, जिससे आपको constipation बरकरार रह सकती है। तो इसलिए आप केले को स्किप कर सकते हैं, बाकी ए टू जेड सारे फ्रूट्स खाइए। साथ में आप खाने में सारी सब्जियों का इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें बैगन, फूल गोभी, पत्ता गोभी को छोड़कर ये सारी चीजें आप खा सकते हैं। और आपको इसमें सूजी, बेसन, मैदा वाली चीजें बिल्कुल बैंड कर देनी चाहिए। दूध से बने सारे प्रोडक्ट को बैंड कर देना चाहिए, केवल कर्ड को छोड़कर, मतलब दही और छाछ को। इन दोनों प्रोडक्ट को आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि मिल्क प्रोडक्ट में आता है। बाकी सारे मिल्क प्रोडक्ट बैंड कर देने चाहिए। और आपको सबसे पहले अगर आप पूरा का पूरा ठीक होना चाहते हैं तो उसमें मुकम्मल इलाज की जरूरत है, सही इंफॉर्मेशन देने वाले की जरूरत है। डॉक्टर का इलाज लेना बंद कर दीजिए, दिन प दिन इधर उधर कूदना फांदना भागना बंद कर दीजिए। और जो डेली आप लोग मेरे पास दिन दिन भर जिनका इलाज भी चल रहा है, मैं उनको भी बता रहा हूँ, सब नहीं है, बीस में से एक दो मरीज ऐसे होते हैं कि दिन दिन भर मैसेज करते रहेंगे, सर ये खा सकते हैं क्या, सर मैं डेट्स खा सकता हूँ क्या, सर मैं दही खा सकता हूँ क्या, सर मैं दूध पी सकता हूँ क्या, सर मैं साइकिल चला सकता हूँ क्या, सर मैं बाइक चला सकता हूँ क्या। ये सारी सारी फिजूल फिजूल क्वेश्चन जो आप लोग करते हो दोस्तों, ये सब ये इशारा करता है कि आप काफी ज्यादा depression और anxiety के शिकार हो। मतलब आप एक तरीके से दिन भर खाली बैठे हो, जिससे आपका माइंड जो है इसी चीज पे टिका हुआ है। तो ऐसे मरीजों को बिजी रहना चाहिए और अपने काम में कंटिन्यू मन लगाकर उस चीज को अंजाम देना चाहिए। फालतू इधर उधर नहीं घूमना चाहिए, हर वक्त इसमें लेट कर इसके बारे में नहीं डिस्कस करना चाहिए, गूगलिंग नहीं करना चाहिए, ग्रुप नहीं बनाना चाहिए। बहुत सारे ऐसे IBS के मरीज होते हैं जो कि बड़े बड़े ग्रुप में ऐड होते हैं, बड़ी उसमें मर पत्ते दर पत्ते तरीके से बहुत सारी दवाइयां उसमें दिखाई जाती हैं कि इसको खाओ, इसको खाने से आराम मिलता है, इन डॉक्टर के पास चले जाओ इससे आपको आराम मिलता है, ये चीज कर लो इससे आपको आराम मिलता है, ये बहुत अच्छी चीज है इसका इस्तेमाल कर लो आपको काफी ज्यादा रिजल्ट मिलेगा। इस, इस तरीके के बहुत सारे नेगेटिव पर्सन भरे पड़े हैं। तो ऐसे ग्रुप से सावधान रहे, ऐसे लोगों से सावधान रहे। बहुत सारे मरीज ऐसे करते हैं कि वो दिन दिन भर आ, टॉयलेट में गुजार देते हैं इसी चीज को लेकर। वो दिन में अभी तुरंत निकले, फिर गए, फिर बैठे हैं, यही चीज को उन वो सबसे पहले अपने टॉयलेट पे नोटिस करते हैं, नोटिस करेंगे आज मेरी पोटी इस तरीके से आई, पता नहीं ये ठीक होगा कि नहीं होगा, कल इसका सीन क्या होगा, इस तरीके से मतलब बहुत सारी उनकी स्टोरीज होती हैं जो कि मैंने इस वीडियो में आपको समझाने की जो भी मैं कोशिश कर रहा हूँ, जितना मुझ तक बहुत सारे IBS के मरीजों ने मुझ तक जानकारी पहुंचाई है। तो आप लोग इन सारी चीजों से सावधान रहें, न्यूट्रल बने, किसी चीज को लेकर ज्यादा हाइपर ना बने। और जो हम इलाज देते हैं, जो हम इलाज देते हैं कंटिन्यू उसको कुछ महीने जब तक हम इलाज दे रहे हैं, दो चार पांच महीने लेकर अपनी समस्या को दूर करें। बहुत सारे लोग हो गए, लोग हो रहे हैं, होंगे, लेकिन आप भी अगर इस समस्या से परेशान हो तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमसे संपर्क करो। मात्र तीन सौ रुपए मंथली बेसिस के चार्ज में, बहुत ही छोटे अमाउंट में, बहुत ही छोटे अमाउंट में, ना के बराबर फीस में हम आपका इलाज कर रहे हैं। लेकिन ये जो फीस है केवल ये इस 2024 के छठवें महीने तक है, मतलब जून तक है। जुलाई फर्स्ट से ये चार्जेस बढ़कर पांच सौ रुपए कर दिया जाएगा। ये चीज हम पहले से आपको ये जानकारी दे देते हैं ताकि आप अगर इस समस्या से परेशान हो तो वक्त रहते, अभी चार महीने का समय है लगभग आपके पास, इसका इलाज आप लेकर अपनी समस्या को उस टाइम से पहले ही ठीक कर लो। क्योंकि बहुत सारे ऐसे ट्रीटमेंट करता है जो कि न्यूरोथेरेपी के नाम पे डेली आपसे हजार रुपए चार्ज करते हैं, एक महीने के नाम पे तीस हजार रुपए आपसे चार्ज ले लेते हैं, दो महीने के नाम पे साठ हजार, इस तरीके से बहुत सारे ऐसे यहाँ पर फेक और फ्रॉड भरे पड़े हैं। तो आप उनसे सावधान रहिए और अपने पैसे के गलत इस्तेमाल से बचिए। और जिस तरीके से हम ट्रीटमेंट देते हैं, पॉजिटिविटी, पॉजिटिव माइंड लेकर, पॉजिटिव माइंड सेट बनाकर, इंतजार करके, भरोसा रख के ट्रीटमेंट स्टार्ट करिए। जैसे सब ठीक हुए, हंड्रेड परसेंट ठीक होना ही है, हो जाएंगे। मैं ठीक हुआ, बहुत सारे मरीजों को मैंने ठीक किया, बहुत सारे लोगों को ठीक कर रहा हूं, उसी तरीके से आप भी ठीक होगे और आपकी जिंदगी भी नॉर्मल हो जाएगी और पूरा का पूरा आप बेहतर अपनी जिंदगी में जो आपके सपने हैं जो आज तक आप पूरा नहीं कर पाए हो, आने वाले वक्त में उस चीज को आप गोल कर लोगे, अपने सपने को पूरा कर लोगे, अपने फैमिली मेंबर के साथ खुशी वाली जिंदगी जीने लग जाओगे। उम्मीद करता हूं कि ये सारी इंफॉर्मेशन आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आई होगी। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, जरूरतमंद तक इस वीडियो को जरूर शेयर करिए। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।